Welcome प्यारे विद्यार्थियों, आज हम बात कर रहे हैं कक्षा छः के प्रथम परख प्रश्न पत्र के बारे में, जो आपका अभी होने वाला है प्रथम परख प्रश्न पत्र, और विषय रहेगा गणित, यानी गणित के बारे में प्रश्नों के बारे में हल करेंगे। सभी प्रश्न करने अनिवार्य हैं। संख्या एक से बारह तक के यानी आधा अंक है, और तेरह से लेके सोलह तक एक अंक है, यानी टोटल जो पूर्णांक रहेंगे वो अपने रहेंगे दस। फर्स्ट है, निम्न में से कौन सी एक प्राकृत संख्या नहीं है, यानी निम्न में से कौन सी प्राकृत संख्या नहीं है उसका हल बताना है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और आपको बाकी जो प्रथम आपके परख हैं, यानी प्रथम परख के जो हिंदी का है, विज्ञान का है, सामाजिक का है, वो सारे आपको इस चैनल पे मिल जाएंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और आपकी जो वर्कशीट से चल रही है वो भी आपको इस पर मिल जाएगी। तो बात करते हैं प्रथम फर्स्ट क्वेश्चन की, निम्न में से कौन सी एक प्राकृत संख्या नहीं है, यानी कौन सी प्राकृत संख्या नहीं है सात तीन जीरो एक में से, तो जीरो ए है वो प्राकृत संख्या नहीं है, तो अपना यहाँ पे आंसर हो जाएगा स। नेक्स्ट है, निम्न में से अभाज्य संख्या है, यानी जो भाज्य नहीं है, जिसमें किसी का भाग नहीं जाता, तो आठ में जाता है, बारह में, इक्कीस में भी जाता है, लेकिन सैंतीस में नहीं जाता, तो राइट आंसर हो जाएगा अपना द. नेक्स्ट है, चार अंकों की सबसे छोटी संख्या, यानी चार अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी होगी, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, एक हज़ार एक, एक हज़ार, एक हज़ार एक सौ ग्यारह, तो सबसे छोटी संख्या हो जाएगी एक हज़ार, तो राइट आंसर हो जाएगा अपना स। नेक्स्ट है, किसी वृत्त में अधिकतम कितने केंद्र हो सकते हैं, यानी एक वृत्त होता है उसमें अधिकतम कितने केंद्र हो सकते हैं, तो उसमें अधिकतम एक केंद्र हो सकता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ब। नेक्स्ट है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। आमने सामने शीर्षों को मिलाने वाले वाला रेखाखंड क्या कहलाता है, तो आमने सामने मिलाने वाले रेखाखंड को विकिरण कहते हैं। क्या कहते हैं, विकिरण या विकरण कहते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा विकिरण। एक हज़ार से ठीक पहले आने वाली पूर्ण संख्या है, यानी एक हज़ार से ठीक पहले आने वाली, तो उससे पहले कौन सी आती है, नौ सौ निन्यानवे, तो नौ सौ निन्यानवे एक पूर्ण संख्या है। न तो भाज्य संख्या और न ही अभाज्य संख्या, ऐसी कौन सी संख्या है जो न तो भाज्य और न अभाज्य है, तो एक एक ऐसी संख्या है जो न तो भाज्य है और न ही अभाज्य संख्या है। नेक्स्ट है, एक लाख बराबर हजार होते हैं, एक लाख बराबर कितने हजार होते हैं, तो एक लाख बराबर सौ हजार होते हैं, एक लाख बराबर सौ हजार, इसका राइट आंसर हो जाएगा सौ। नेक्स्ट है, सही कथन के सामने सत्य था, गलत कथन के सामने असत्य लिखना है। एक बिलियन में एक हजार मिलियन होते हैं, एक बिलियन में कितने बिलियन मिलियन होते हैं, तो एक बिलियन में एक हजार मिलियन होते हैं, तो ये बात सत्य है, तो यहाँ पे अपने को लिखना है सत्य या राइट करना है। नेक्स्ट है, सभी सम संख्याएं भाज्य होती है, सभी सम संख्याएं होती है वो भाज्य होती है, ये भी राइट है, तो यहाँ भी अपने को क्या लिखना है, सत्य, यानी सभी संख्याएं भाज्य होती है। नेक्स्ट है, दो भुजाओं से बहुभुज निर्मित होता है, यानी सिर्फ दो भुजाओं से, यानी दो ही भुजाएं हैं अपने पास, उनसे क्या बहुभुज निर्मित हो सकता है, तो नहीं हो सकता, तो ये क्या है, गलत है, तो यहाँ पे लिखना है असत्य।
नेक्स्ट है, पूर्ण संख्या एक का पूर्ववर्ती जीरो होता है, यानी पूर्ण संख्या एक का पूर्ववर्ती जीरो होता है, तो ये क्या है, राइट है, यहाँ पे लिखना है सत्य है ये बात। बात करते हैं नेक्स्ट पर्सन की। नेक्स्ट है, सोलह के प्रथम पांच गुणज लिखी, यानी सोलह के प्रथम पांच गुणज कौन से होते हैं, तो फर्स्ट हो जाएगा बत्तीस, चौसठ, सॉरी अड़तालीस, बत्तीस, अड़तालीस, चौसठ, अस्सी, नाइन्टी सिक्स, यानी सोलह के गुणज, यानी सोलह दो बत्तीस, बत्तीस ती सोलह ती अड़तालीस, सोलह चौके चौंसठ, सोलह पाँच अस्सी, सोलह छिके छियानवे, तो ये इसके क्या हो जाएंगे, गुणज हो जाएंगे। नेक्स्ट है, आरोही क्रम में लिखिए। आरोही क्रम का मतलब होता है घटते से यानी बढ़ते क्रम में लिखना है। तो सबसे पहले लिखनी है अपने को सबसे छोटी संख्या यानी अट्ठारह सौ इक्यावन, उसके बाद लिखना है पैंसठ तीन सौ इकतालीस, उसके बाद में तिरासी छः सौ अड़तीस और उसके बाद में लिखना है सत्तानवे हज़ार आठ सौ चौदह। तो ये क्या है, आरोही क्रम में लिखना है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। एक त्रिभुज बनाकर बताइए कि इसमें कितनी भुजाएं हैं। अपने को एक त्रिभुज बनाकर बताना है, यानी आप स्केल की सहायता से एक त्रिभुज बनाना है और आपको बताना है कि इसमें कितनी भुजाएं हैं। तो इसमें कितनी भुजाएं दिखाई दे रही है आपको, यानी आपको कितनी भुजाएं दिखाई दे रही है, जैसे एक, दो, तीन। तो आपको यहाँ बताना है कि एक त्रिभुज में तीन भुजाएं होती है। एक त्रिभुज में कितनी भुजाएं होती है, तीन। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा तीन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सोलह, यानी एक हज़ार छः सौ अड़सठ गुणा एक सौ पच्चीस का गुणनफल ज्ञात कीजिए। तो आपको इसका क्या करना है, गुणा करना है। कितने का, सोलह सौ अड़सठ का एक सौ पच्चीस से गुणा करना है। जब सोलह सौ अड़सठ का एक सौ पच्चीस से गुणा करोगे तो आपका राइट आंसर आ जाएगा दो सौ आठ पाँच सौ, यानी राइट आंसर आ जाएगा दो लाख आठ हज़ार पाँच सौ। तो ये इसका राइट आंसर आपको गुणा करके देखना है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.